स्वागत है स्टूडेंट्स आपका हमारे चैनल पर। आज हम करने वाले हैं कक्षा चार से पाँच के लिए आपका क्विज अभ्यास। तीनों सब्जेक्ट का सॉल्व किया जाएगा। सबसे पहले गणित का देखेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दी गई आकृतियों में से कौन सी आकृति भिन्न एक बट्टे दो को व्यक्त करती है स्टूडेंट्स? तो एक बट्टे दो को हमारी तीसरी आकृति व्यक्त करेगी और दूसरी करेगी। ये भी एक बटा दो है, ये भी एक बटा दो है, दो और तीन उत्तर हो जाएगा चौथा। अगला है चार बटे तेरह सात बटे तेरह की तुलना कीजिए, बताइए कौन सा भिन्न बड़ा है? सात बटे तेरह बड़ा है। चित्र में दिए गए आकृतियों को हम बताना है कौन सी बड़ी है या कौन सी छोटी है, बराबर है। तो स्टूडेंट्स इसमें ज़्यादा है भरे हुए तो ये बड़ी होगी। इनमें से किस भिन्न को अवरोही क्रम में लिखा गया है? तो स्टूडेंट्स अवरोही मतलब बड़े से छोटा, तो तीसरा हो जाएगा। दो बटा तीन में अंश अंश दो है, हर तीन है। ऊपर वाला अंश होता है, नीचे वाला हर होता है। चित्र को देखकर बताना है कौन सा भिन्न होगा। दो बटे चार है, चार में से दो भरे हुए हैं। चार बटे पाँच में हर नीचे वाला होता है, पाँच उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, दी गई आकृति में रंगीन भाग को निरूपित करने वाला भिन्न हो जाएगा पाँच। तीन बराबर हिस्सों में बांटा गया है तो प्रत्येक भाग को दर्शा रहा है तो एक बटा तीन हो जाएगा उत्तर। चित्र में दिखाए गए छायांकित भाग को मान ज्ञात करना है तो क्या हो जाएगा दो बटा तीन। रीना ने एक समस्या का दो बटे पाँच भाग हल किया, दीपा ने तीन बटे पाँच, प्रिया ने एक बटे पाँच। किसका अधिक भाग हल हुआ है? दीपा का हुआ है, तीन बटे पाँच है जो। स्टूडेंट्स आपका प्रश्न कट चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं, आपका पर्यावरण का क्विज अभ्यास स्टार्ट करते हैं। अपना सामान स्वयं व्यवस्थित करने के क्या लाभ हैं? यह सभी उत्तर हो जाएगा। कचरे में जानवरों के खाने लायक चीज़ है सब्जी के छिलके। इनमें से किस तरीके को अपनाने से आप कम कचरा उत्पन्न करेंगे? एक ही वस्तु को अधिक से अधिक बार उपयोग करने पर। घर को साफ रखने की जिम्मेदारी होती है सभी की होती है। कबाड़ी द्वारा खरीदी जाने वाली वस्तु ये सभी हो जाएगी। इनमें से हमें क्या करना चाहिए? हमें हमेशा कचरा कूड़ेदान में डालना चाहिए। दोबारा उपयोग में आने वाली वस्तु खाली बोतल हो सकती है। प्लास्टिक की थैलियों का उपयोग बंद कर देना चाहिए। अपने घर का कचरा गली में डालने से गली गंदी होती है। हमें अपना घर कैसा रखना चाहिए? साफ सुथरा और स्वच्छ। घर के कचरा पात्र का कचरा कहाँ डालना चाहिए? मोहल्ले में नियत स्थान जहाँ पर कचरा पात्र डालना चाहिए। प्लास्टिक की थैलियाँ किस प्रकार हानिकारक हैं? तो यह सभी उत्तर हो जाएगा।
अब हम करेंगे हिंदी का क्विज अभ्यास। मेरे गांव के खेत में आधारित प्रश्नों के उत्तर हैं, देने हैं। गांव के खेत में किसके गीत लिखे हुए हैं? खुशहाली के। खेत में कुदाली किसके साथ चलती है? पायल के। पानीदार कुओं पर किसकी आवाज़ आती है? रहेटों की। गांव के खेत में फसल किसे लेकर खड़ी है? हरियाली। हल की फाल कौन खींचता है? बैलों के कंधे। घास के महल कौन बनाता है? बया। वसुंधरा किसका समानार्थी है? धरती का। पखेरु शब्द का समानार्थी पक्षी हो जाएगा। दिवा या वार के समानार्थी दिनों का। इनमें से कौन सा विकल्प गलत है? नदी, सरोवर। जलद, वारिद, नीरद समानार्थक शब्द हो जाएंगे बादल। महादेव, भूतेश, गिरीश किसके समानार्थक है? शिव के। स्टूडेंट, ये था हमारा आज का क्विज अभ्यास। इसी प्रकार जुड़ रही है चैनल से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।